Hello Friends! आप यहां देख सकते हैं कि विहार कल्चे इंवसिटी सवौर भागलपुर की दोआरा subject matter specialist post के recruitment के लिए advertisement जारी किया गया है यह जो recruitment अड़िटमेंट्रेइज किया गया है आप total 49 वेकेंशी है जिसमें 19 जो post रब्रेज़ के सीट है और 13 जो है आप यहां देख सकते हैं कि जो सीट का डिस्टिबिशन दिया गया है जो बैकलोग के वैकंसी जो है जिसमें अगरिकल्चर इंगरोनोमी इंटोमोलोजी होम साइन्स वर्टिकल्चर सभी सब्जेक्ट में टोटल 90 पोस्ट के लिए डिविटाजमेंट जारे किया जो बैकलोग सीट में है यहां दिया गया है अब देख सकते हैं सब्जेक्ट डिस्टिबिशन आगे आप देख सकते हैं कि जो करेंट वेकंसी जो टोटल 30 है उसमें जिसे एक्स्टेंस एंगरोनोमी इंटोमोली होम साइस वर्टिकल्चर प्लांट वेडिंग इंगेंटिव प्लांट पै सकते हैं इसका जो ग्रेट पे है जो 54 था हंडिड का है पलस जो पेस का है यहां दिया गया है आगे आप ही स्ट्रक्चर अफ दे सकते हैं जो अप्लिकेशन फी जो भी कैंडिट्स जो बी यू के दिलिए के दौरा इसमें स्पोस्ट रुटाइज के है उसमें जिसान रिजर स्ट्रक्राइज के लिए अप्लिकेशन फॉर्म फी जो है आपका उसी तरह स्ट्रक्राइज जो कैंडिट्स है चाहिए उनके लिए 250 रुपीज है पलस जो सबसे इंपोर्टेंट चीज जो होता है किसी एड़टाइज के लिए होता है एसेंसिल क्वालिफिकेशन तो जो य यह यह एक्विलेंट ग्रेड बी इन सेवंपांट सेल भी एड़ अट दे मास्टर लेवल मत्व मास्टर डिगरी लेवल पर आपका एपलेस 55 परसेंट मार्क्राइज होना चाहिए इसेंड डिविजियन होना चाहिए किसी भी रिकोगनाई इनवर्सिटी से अपलस सकेंड आप देख सकते हैं कि जो कैंडरेट्स हेविं मास्टर डिगरी तो नेट सेल रिमें कंपल सेंगों भी ओन पॉब्लिकेशन इन नास रेटेट जर्नल फॉर एक्विट्विट्म पोस्ट अप एस्सिस्टेंट प्रोफेश्य एक्विलेंट इन डिस्सिप्लिन इन विच प्रोफेश्य आप देख सकते हैं कि जो ओर डिपीडी कंप्लेट्ट इन विच नेट की जरुवत नहीं है पर उनके पास दो पि पर और अकर नास रिटेट्र होना चाहिए आगे आप देख सकते हैं कि जो यहां पर age criteria दिया गया है जो यहां पर जैसे maximum जो unreserved category के लिए जो age 37 है plus BC जो unreserved category female है उनके लिए 40 years है प्लाजर CST candidates के लिए 42 years रखा गया है और और जो reservation का जो है on the basis of government of Bihar का है वसके प्लस जो यह जो है जो application for apply कि application form इसके लिए जो है आपका जो last date रखा गया है online application form through the link available form 4th March 2023 तो जो भी candidates जो BAE की द्वारा SMS का पोस्ट रविटाइज के गया है उसके लिए form fill up करना वो 4th March 2023 से start होगा और 28th March 2023 तक इसका application form भरा जा सकता है तो जो भी candidates जो भी जो भी जो भी इस पोस्ट के लिए qualify candidates है वो 4th March शेले के 28th March 2023 के बिच इसका जो BAE के द्वारा SMS पोस्ट के लिए उसको उसका form fill up कर सकते हैं आगे आप देख सकते हैं कि जो भी आपको document चाहिए यहां पलस से अभी यहां देख सकते हैं कि जो 33 अप्लिकेशन form fill up कर जागा उसका हाड कोपी भी यहां दिया गया address इस पर स्वीड पोस्ट यह इस्टर पोस्ट के थुरू आपका 12th April 2023 तक इस address पर आपका हाड कोपी हो जाना चाहिए दर्वाई आपका फॉर्म जो है से नहीं किया जाएगा तो थैंक्यू फ्रेंट्स अगर इस वीडियो से रिलेटिट अगर किसा आप लस्यां आगे आप देख सकते हैं कि जो यह पोस्ट डूटाइज किया गया करते है एसिमेस का उसके लिए स्लेक्षिन डिया गया है कि आपका इसमें दो च्राइटि से ऐसे पर दो स्वह मिप जाए कर जो भी जीसे एकड़मे का प्लस 20 मास का इंटिव्यू लिया जाएगा तो जो भी तो यह है तो तो थैंक्यू फ्रेंड्स अगर इस पोस्ट के लिए जो भी अपलाई करना चाह रहे हैं जल्ट से जल्ट जाके बीयों के साइट पर जाके ऑनलाइन मोड में इस फ़र्म को फोर्थ मार्च 2023 से 28 फिलेड़ टुटेश चाह बढ़ेज़ बढ़ जाना है उसमें जाके फील अब कर दें थैंक्यू